अब आपका स्वागत है मैं अब इंका मांडर संतो शर्माज आँब बात करने वाले हैं राहू गुरह को बारे में राहू के नाम से सुनते ही लोग डरते हैं कि पता नहीं किस पकार एक रहा है क्या करने वाला है इसलिए भी डरते हैं कि राहू कहते हैं कि सुर्ज को य चंद्रमा को जब वसित कर लेता है खा जाता है यह क्याता है इस तो करके मन लगा है लेकि राहू कोई प्लानेट फिजिकल प्लानेट नहीं है आपको देगा ये राज सम्मान देगा पॉरिटिक्स में हो ताप बहुत उपर जाएंगे आप इसे काले कित्र में स्पेशली आप मिल्टर सर्विस में हैं तो वहां भी बहुत उन्मधी करेंगे या कुर्पूर सेक्टर वर्म है तो भी वहां आप वास प्रेशन प्रेशन वर्म बन सकते हैं ज़र राहो खराब है तो यह रपीजे नहीं मिलती है इस मिलने के परिशानी बादा जाती है तो पहले यह दिखना पड़ेगा कि आपके चाट में राहो है कहां बैठा हुआ है किसके साथ बैठा हुआ है जैसे राहो बैठ जाए चंद्रमा के साथ है बैठ जाए तो उसमें होता क्या है कि आप रेश कर पते नहीं है और हर्दम इसके सफुख लिए था आपका उड़ता रहे तो भी पूब फूपर बैठ जाए ए शुक्रism कत इलब सी बैठ जाए तो राहो जैडिजि बैठ जाए है गैडदी है विदो बैठ जाए थे व्युक्र नला है मैंस का गतल संद्र जा बिंदिक याडविशा infrared, it is between the red color and red color frequency and the microfinancy so it is hotter than the red, it is hotter and more powerful than the Mars also so Rahu or Shukra, Venus, Venus is basically ice, Rahu or Venus are out of its head, it will affect your romantic life romance will go down in your life, Rahu or Sun obviously Sun being your soul, Rahu sits with the Sun or Rahu looks at the Sun then what will happen you will have pain in your heart आत्म में आपका स्टोर्वा तो इस तरकार सी बेविचार करना परता है कि राहू कहां बैठा है किसको देख रहा है किसके साथ बैठा हुआ है another example is the Mercury, Bodhagra is the heart chakra about emotions and the relationships राहू और बुद्कर की यूति बन जाती है तो भी मन में काफी दुख रहता है अधि जानकादी के लिए हमारा वेबसाइट को लोगन करें www.whitelotus spirituality.com संपक्स आदनी के लिए वेबसाइट में सभी लिंक दिए गए है ये वीडियो को आप लाइक करते हैं तो शेयर करें लाइक करें और सब्स्क्राइब करने ना बुलें मैं वह इंक्रमाडर संतो शर्मा वाईल रस्विश्वरेटी के सस्ताप्त नमस्काल कुष्री मैं झाल मैं छोल रस्य वाइक करें तो आदनी थीला क्मा धूल